10 गारंटी क्या है मैं एक एक करके बताता हूं सबसे पहली गारंटी है देश के अंदर 24 घंटे बिजली का इंतिजाम करेंगे कैसे करेंगे हमारे देश में 3 लाख मेगावाट बिजली प्रड्यूस करने की ख्षमता है कैपैसिटी है देश की पीक डिमांड दिमांड होती है 2,00,00,00 मेगावाट तो आज हम देश जीतनी बिजली पैदा कर रहा है पैदा कर सकता है जितनी डिमांड है उससे कहीं जादा बिजली पैदा करने की हमारी ख्षमता है लेकिन मेरे घर के अंदर फिर भी पावर कट लग रहे है क्यूं management खराब है दिली में भी यहाल था पंजाब में भी यहाल था बिजली तो थी लेकिन management खराब था हमने management ठीक करके दिली में भी 24 घंटे बिजली का इंतिजाम किया पंजाब में भी किया देश में भी करके दिखा सकते हैं क्योंकि हमें experience है देश के गरीब लोगों को बिजली मुफ्त दी जाएगी, दिली में करके दिखाई, पंजाब में करके दिखाई, पूरे देश के अंदर फ्री कर सकते हैं, सवा लाख करोड रुपए का खर्चा आएगा, एक ही कैलकुलेशन करके लाया हूँ मैं, मैं हवा में गारंटी नहीं हम इंतिजाम करेंगे, सवा लाख उसके अंदर पूरे देश के गरीबों को 200-200 यूनिट बिजली मुफ्त मिल सकती है, आज भी हमारे देश के गरीब लोगों को, यह बिजली की पहली गारंटी थी, दूसरी गारंटी है शिक्षा की, कोई भी देश तब तक तरक्की नहीं क कर सकता जब तक उसके हर बच्चे को अच्छी शिक्षा का इंतिजाम ना कर दिया जाए, अगर किसी देश के अंदर धेरों लोग अनपड़ें, अगर किसी देश के अंदर जादा बच्च, कई बच्चों को बिलो स्टेंडर्ड, सब क्वालिटी, गंदी, बेकार शिक्षा मिलती है, वो देश कभी आगे नहीं बच्चता, आज हमारे देश के अंदर सरकारी स्कूलों का बुरा हाल है, तस लाक सरकारी स्कूलों के अंदर अठारा करोड बच्चे बढ़ते हैं, जिनका कोई बविश्य नहीं है, दिल्ली के अंदर हमने करके दिखाया, पंजाब के अंदर करके दिखाया, देश के सारे सरकारी स्कूलों को शांदार बनाएंगे, अच्छे बनाएंगे, प्राइवेट स्कूलों से भी बैतर बनाएंगे, और इस देश के अंदर पैदा होने वाले हर बच्चे के लिए, चाहे वो अमीर का बच्चा हो, चाहे गरीब का बच् स्कूल से किसी एक परसेंट भी कम नहीं होगे इस शिक्षा का इंतिजाम गाओं गाओं के कोने कोने देश के कोने कोने में अच्छी शिक्षा का इंतिजाम करेंगे डिली में किया पंजाब में किया हमें करना आता है हमारी नियत है हम यह काम आजादी के वक्त हो जाना सरकार देगी। 5 50000 करोड रुपए का खर्चा आएगा केंदर सरकार में, 50 000 करोड तो कुछ भी नहीं, अगर 50 000 करोड रुपए सालाना खर्चे में मेरे देश के बच्चा बच्चा अगर 18 करोड बच्चों को पर इसे अच्छा और क्या हो सकता। तीसरा स्वास्थ है अगर मेरे देश की जनता स्वस्थ होगी बिमारी नहीं होगी तो देश तरक्की करेगा पड़ी लिखी जनता होगी स्वस्थ जनता होगी तो यह 140 करोड रोगी तो इस देश को आगे ले जाएंगे कोई एक प्रधानमंत्री थोड़ी देश को आगे ले जाती है तो सब लोगों को अच्छे इलाज का इंतिजाम करेंगे आज अगर किसी को के घर में कोई बिमार हो जाए बड़ी बिमारी हो जाए सरकारी अस्पतालों का बुरा हाल है पुरी देश के अंदर और प्राइविट वालों ने लूट मचा रखी है पूरे देश में कोने कोने में हर गाओं में हर महले में महला क्लिनिक खोला जाएगा शानदार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जितने उनको मल्टी स्पेशलिटी बनाके उनको शानदार प्राइविट हॉस्पिटल की तरच पर बनाया जाएगा और इस देश में पैदा होने वाले हर व्यक्ति का पूरा इलाज मुफटोगा. इंशूरेंस के अधार पे नहीं होगा. यह बहुत बड़ा स्कैम है, जितनी सरकारी राज्य सरकारं के अं画े इन्दर सरकार, इंशूरेंस आधारेग जो स्कीम बनाती है, यह सब बहुत स्ऀम insurance companies के साथ हम infrastructure create करेंगे कोने कोने के अंदर गाउं गाउं के अंदर infrastructure create करेंगे health infrastructure create करेंगे hospital बनाएंगे महला क्लिनिक बनाएंगे ताकि लोग सी वहाँ जाके अपना इलाज करा सकें और सबका इलाज मुफ्तोगा इसके लिए भी 5 लाग करोड रुपय का खरचा आएगा ठाइलाघ करोड राजे सरकार देगी जाय हुद के इंदर सरकार देगी पांच साल के अंदर पांच लाग करोड रुपय हर साल 50 50000 करोड खरचा का राष्ट्र सर वोपरी हमारी चौथी गारंटे चीन ने हमारे देश की जमीन पर कप्जा कर लिया है हमारी केंदर सरकार से जब भी पूछा जाए वो कहते हैं कोई नहीं आया कुछ नहीं हुआ सब जानते हैं पूरी दुनिया जानते हैं सैटलाइट का जमाना हैं सब के पास तस्वीरे हैं कि किस तरह से चीन ने हमारी सरजमी के उपर घुसके और उसके हमारी जमीन के उपर कर्चा कर लिया जुठलाने से समस्या का समधान नहीं होगा लोगों से छुपाने से समस्या का स तो हमारे देश की जितनी जमीन पे चाइना ने कबजा किया हुआ है उस जमीन को चाइना के कबजे से छुड़वाएंगे इसके लिए एक तरफ डिप्लोमेटिक लेवल पर एफर्ट्स किये जाएंगे और सेना को पूरी सुतंतरता दी जाएगी कि वो इसके बारे में जो कद अगनीवीर योजना जो है कि हमारे युवाओं को फॉज में भरती करके चार साल के बाद निकाल दिया जाता है लोगों की एक ओनर्शिक नहीं बनती चार साल के बाद अगर आप निकाल देंगे तो एक तरह से हम सेना को सबसे कटिंग एज लेवल के उपर हम कमजोर कर रहे यह अगनीवीर योजना सेना के लिए भी बहुत हानिकारक है और जो बच्चे युवा हमारे अगनीवीर बनके जा रहे हैं वो लोग भी बहुत रस्त हैं अगनीवीर योजना को बंद किया जाएगा जितने बच्चों को अभी तक अगनीवीर में शामिल किया जाए उनको पक्का डिकलेर किया जाएगा उनको पक्का किया जाएगा उनको पक्का किया जाएगा उनको पक्का डिकलेर किया जाएगा और सेना के अंदर ये ठेकेदारी के ऊपर एक तरह से कच्चे में अगनीवीर तो कच्ची नौकरी होई ना कच्ची नौकरी बंद की जाएगी और व हो रहा है। सेना के ऊपर इस देश की शर्वाश чका के उपर जितना पैसा खर्च करने की जरूरत है उतना पैसा खर्च किया जाएगा का देश कि सुर्क्षा के साथ लेए हैं चाट शटी गारंटि किसानों के लिए किसानों को कि आप इज़त की जिंड़गी दे सकते हैं, अगर आप उनको उनकी फस्लों के पूरे दान देदे किसान कोई भीक नहीं मांग där है किसान अपना अक मांग yell किसान अपनी बारिष में धूप में महनत करके और अपनी फस्ल उगाता है और उथ्वह बाद जब उसको फसलों के पूरे दाम नहीं मिलते, तब वो अपने रिन नहीं चुका पाता, आत्मुत्या करने के लिए मजबूर होता, अगर आप उसकी फसलों के दाम सुनिश्चित कर दें, तो किसान को आप से कोई फेवर नहीं चाहिए, स्वामिनाथन रिपोर्ट के अधार के उप दिल्ली के लोगों का खक है, बेरुजगारी, आज पूरे देश का युवा बेरुजगारी से तरस्त है, इसके लिए हमने बहुत डीटेल्ड प्लैनिंग किये है, हमारे मंत्रियों ने, हमारी टीम ने बैठके, सब लोगों ने बैठके, कि एक साल के अंदर दो करोड रोज बेरुजगार का इंतजाम किया जाएगा, ताकि हमारे युगों को बेरुजगारी से निकाला जासेगी, ये प्रोड़क्तिव और एफेक्टिव एम्प्लाइमेंट होगी, भरष्टाचार, बीजेपी की वाशिंग मशीन को चौराहे के ऊपर खड़ा करके तोड़ा जाए जाए और बेइमानों को सनरक्षन देने की आज जो मौझूदा विवस्था है, इस विवस्था को समापत किया जाएगा, दिल्ली और पंजाब में जिस तरह से हमने भरष्टाचार पे, दोनों लेवल पे, छोटे लेवल का भरष्टाचार और बड़े लेवल का भरष्टा तरीके से पूरे देश को घृष्टाचार से निजात अदिलवाई जाएगी और दस्वी और आखरी गारंटी व्यापारियों के लिए अगर किसी देश के अंदर व्यापारी और उद्योगुपती खुल के व्यापार नहीं कर सकते अपने व्यापार को नहीं बढ़ा सकते तो बारा लाख हाई नेट वर्थ इंडिविजुल्स बड़े बड़े अमीर लोग इस देश के अंदर व्यापार और द्योग बंद करके विदेशों में चले गए हैं क्योंकि इस देश के अंदर आतंक मचारत खाया है सरकार गेंदर सरकार हैं उन लोगों को डराने का धंकाने जी एस्टी को पीमले से बाहर किया जाएगा जी एस्टी का सरली करन किया जाएगा सारी प्रशासनिक और लीगल विवस्थाओं को सरली करन किया जाएगा और एक ऐसी विवस्था की जाएगी कि अगर इस देश के अंदर कोई सही तरीके से वैपार करना चाहे तो वैपार क कर भी सकता है उद्योग खोल भी सकता है ज्यादा परमिशन्स की जरूरत नहीं होगी और बड़े स्तर के ऊपर हम व्यापार को उद्योग को हमारा टार्गेट चाइना को पीछे छोड़ना है जो आज इस दुनिया के अंदर इसमें व्यापार में और उद्योग में और गारंटी है और मजबूत गारंटी है और मैं समझता हूं कि देश को इन सब उससे तरक्की मिलेगी